And welcome you all. I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, finally NMDC Limited में डीमर्जर की न्यूज़ सामने आ गई है। सो गाइस, यहाँ पर काफ़ी लोगों का क्वेश्चन था कि आखिर एनएमडीसी स्टील कब लिस्ट होगा। सो गाइस, उससे रिलेटेड न्यूज़ आ गई है। तो आगे उस न्यूज़ को हम डिस्कस करें उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस, आज अगर देखें एनएमडीसी में अच्छी रैली देखने को मिली। कल जैसे हमने डिस्कस किया था कि स्टॉक में एक बड़ा धमाका होने वाला है और बिल्कुल बड़ा धमाका हमें देखने को मिला। स्टॉक में अगर देखें थ्री पॉइंट फिफ्टी फाइव रुपीज़ के अराउंड की एक अच्छी बढ़त देखने को हमें मिली है। तीन परसेंट के बेसिस पे शेयर आज बढ़ा है। One hundred and twenty one point eighty rupees के अराउंड अगर आप देखते हो तो इस शेयर में हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है। सो गाइस, अब बात करें डीमर्जर की न्यूज़ की तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस, यहाँ पर अगर देखें एनएमडीसी में काफ़ी टाइम से जो न्यूज़ आ रही थी कि ये बिल्कुल डीमर्ज होने वाला है। एनएमडीसी यहाँ पर जो अपनी स्टील एंटिटी है बिल्कुल उसे लाने वाला है और बिल्कुल यहाँ पर आपके सामने है demerged entity NMDC steel to list on 20 February. So guys, 20 फरवरी को यहाँ पर एनएमडीसी स्टील मार्केट में लिस्ट होने वाला है। इस न्यूज़ का आपको ध्यान रखना है। जो 20 फरवरी है एक काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट डेट है गाइस। अगर आप यहाँ पर एनएमडीसी के जो शेयर होल्डर्स हैं उनके लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी है। और यहाँ पर गाइस कहीं ना कहीं अगर देखें तो बिल्कुल ये अंदर की न्यूज़ है, अभी तक ये ऑफिशियल नहीं हुई है, बट जैसे ही ये न्यूज़ सबको पता चलेगी कल स्टॉक में बड़ी तेज़ी आने वाली है गाइस। बिल्कुल यहाँ पर एक बड़ी तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। डीमर्ज यहाँ पर होने वाला है एनएमडीसी, बिल्कुल एनएमडीसी स्टील यहाँ पर उससे अलग होगा, तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ आ रही है। और गाइस वही अगर देखें एनएमडीसी ऑलरेडी अपने आप में एक काफ़ी बड़ी कंपनी है गवर्नमेंट की। और यहाँ पर अगर देखें तो आयरन के मामले में एनएमडीसी ये रहने वाला है, बट एनएमडीसी स्टील आगे आएगा। और यहाँ पर अगर देखें एनएमडीसी का जो यहाँ पर इस साल का जो आयरन प्रोडक्शन है वो यहाँ पर 10 मिलियन टन था। वही अगर देखें गाइस इसमें से उन्होंने 9 मिलियन टन यहाँ पर जो आयरन है उसे इन्होंने सोल्ड किया है। तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ थी जिस जो ये न्यूज़ का इम्पैक्ट पड़ा यहाँ पर, जहाँ एनएमडीसी का जो प्रॉफिट था, प्रॉफिट जहाँ पे डाउन जा रहा था, वही यहाँ पर जो इनकी सेल्स यहाँ पर आई है, जो आयरन की सेल्स आई है उसमें एक बड़ी बढ़ोतरी हमें देखने को मिली है। बट जो टोटल सेल्स यहाँ पर देखने को मिल रही है गाइस वो काफ़ी ज़्यादा इसे इफेक्ट करती है, इसके प्राइस को काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करती है। तो यहाँ पर आप देखो तो एनएमडीसी में यहाँ पर आप अगर देखते हो तो एनएमडीसी स्टैंडोलेट दिसंबर 2022 नेट सेल्स, और यहाँ पर अगर देखोगे गाइस three thousand seven hundred and nineteen point 99 करोड़ के अराउंड यहाँ पर अगर देखें सेल्स हमें देखने को मिलती है और ये सेल्स ईयर ऑन ईयर पे अगर देखें गाइस तो बिल्कुल 36.67 परसेंट है। सो गाइस यहाँ पर अगर देखें डोमेस्टिक यहाँ पर भी सेल्स भी आती है और स्टील की जो सेल्स है वो यहाँ पर इंक्लूड है, आयरन की सेल्स इंक्लूड है, तो इस वजह से काफ़ी बुरा इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ा है। और गाइस वही अगर देखें तो सेल्स पे इफेक्ट आना ही था क्योंकि यहाँ पर जो चाइना से कोविड से कोविड के कारण जो रेस्ट्रिक्शंस लगे थे उन पे सेल्स का काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा और यहाँ पर सेल्स हमें डाउन देखने को मिलती है। बट वही अगर देखें गाइस तो जो ये डीमर्जर की न्यूज़ है स्टॉक को और ऊपर ले जाने वाली है। और साथ ही डबल धमाका ए भी है गाइस की यहाँ पर एनएमडीसी की ओर से तीन रुपये पचहत्तर पैसे का यहाँ पर डिविडेंड भी दिया जा रहा है। वही अगर देखें ये डिविडेंड का टाइप है इंटीरियम डिविडेंड 24 फरवरी 2023 इसकी एक्स डिविडेंड डेट है तो गाइस जिन जिन लोगों ने खरीदा है तो बिल्कुल उन्हें डिविडेंड मिलने वाला है। और डीमर्ज भी यहाँ पर Tata steel NM sorry guys NMDC steel यहाँ पर मार्केट में लिस्ट होगी कंपनी। और यहाँ पर अगर देखें इस न्यूज़ के बाद काफ़ी लोग यहाँ पर पॉजिटिव है और यहाँ पर अभी के जो आंकड़े हैं वो यहाँ पर आप देखोगे एटी नाइन परसेंट लोग हैं जो इस शेयर में बिल्कुल बाय करने के लिए कह रहे हैं और 11 परसेंट लोगों की ओर से स्टॉक में सेल करने के लिए भी कहा जा रहा है। वो वॉल्यूम की बात करें गाइस तो वॉल्यूम आप यहाँ पर देख सकते हो बिल्कुल 84 लाख के अराउंड की डिलीवरीज उठाई गई है और ये डिलीवरीज कल करोड़ में जाने वाली है। हालांकि वन डे बिफोर यानी अगर कल के दिन की बात करूँ तो यहाँ पर अगर देखें कल भी वन करोड़ के अराउंड की डिलीवरीज थी और जो आने वाला कल है यानी जो कल का दिन है तब भी यहाँ पर वन करोड़ के अराउंड की डिलीवरीज हमें देखने को मिल सकती है क्योंकि ये न्यूज़ अभी तक काफ़ी लोगों तक पहुंची नहीं है। जैसे ये पहुंचती कल मार्केट में धमाका होने वाला है, कई बड़ी क्वांटिटीज़ में यहाँ पर शेयर्स को उठाया जाने वाला है और स्टॉक शानदार है। यहाँ पर अगर देखें तो फाइव डेज़ के टाइम फ्रेम पर जो इसके रिटर्न्स है वो टू पॉइंट फोर्टी रुपीज़ के अराउंड अगर आप देखते हो तो बढ़त आपको देखने को मिलती है और जो ये रेंज है ये ब्रेक हो गई है। आज के दिन ये रेंज बिल्कुल ब्रेक हो गई है, जो inverted head and shoulder type pattern था ब्रेक हो चुका है और शेयर यही से बढ़त देने वाला है। दो रुपये चालीस पैसे बढ़ा है पाँच दिन में और एक महीने में जो हम लेवल्स की बात कर रहे थे, जो ये लेवल्स की बात कर रहे थे कि ये कब ब्रेक होगा, तो बिल्कुल फाइनली ये लेवल भी ब्रेक हो गया। तो आने वाले टाइम में 130 के अराउंड भी ये शेयर जाने वाला है गैस। और यहाँ पर अगर देखें एक महीने में चार रुपये दस पैसे तक की गिरावट है, बिल्कुल फुलफिल होने वाली है। Three point twenty six percent के एक महीने में ये गिरा है। और वही अगर देखें तो सिक्स मंथ में क्या हमें देखने को मिलता है, तो सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम पर अगर आप देखते हो गैस तो बिल्कुल यहाँ पर आप देखो फाइव पॉइंट सेवेंटी फाइव रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर शेयर में बढ़त आपको देखने को मिलती है। फोर पॉइंट नाइन्टी फाइव रुपीज़ के अराउंड फाइव परसेंट के बेसिस पे यहाँ पर शेयर में बढ़त है। और जैसे हमने डिस्कस किया था कि ये इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन पे सपोर्ट लेता हुआ नजर आ सकता है और बिल्कुल वही हुआ। यहाँ पर सपोर्ट था, यहाँ पर सपोर्ट था और यहाँ पर भी इसने सपोर्ट दिया और फाइनली इस रेंज को भी इसने ब्रेक किया और यहाँ से स्टॉक में कई बड़े लेवल्स अचीव हो गए। और यहाँ पर अगर देखेगा तो स्टॉक आने वाले टाइम में वन फोर्टी रुपीज़ के अराउंड भी जाने वाला है। सो गाइस यहाँ पर अगर देखें एनएमडीसी में ये बातें तो हमने कर ली, इसके वॉल्यूम को हमने देख लिया। अब बात करते हैं इसके लेवल्स की।
तो लेवल्स यहाँ पर आप खुद ही देख सकते हो, यहाँ पर काफ़ी बड़ा ब्रेकआउट हमें मिल चुका है। तो स्टॉक में जो टारगेट हमें अभी मिलेगा वो 132 के अराउंड होने वाला है। तो गाइस बिल्कुल 132 के अराउंड का ये लेवल है। तो यहाँ से लेवल की बात करें, वन आवर टाइम फ्रेम पर हम डिस्कस करेंगे। स्टॉक में यहाँ से अगर देखेगा तो एक बढ़त देखने को मिली थी, फिर ये शेयर 132 के अराउंड गया, फिर वहाँ से स्टॉक में एक फॉल देखने को मिला, फिर स्टॉक में यहाँ से गिरावट आई, फिर यहाँ से गिरावट आई, फिर स्टॉक ने यहाँ पर लिया सपोर्ट। तो इन सपोर्ट्स के बाद स्टॉक में फिर से एक बढ़त देखने को हमें मिलती है, फिर यहाँ से मिलता है एक रिजेक्शन, फिर सपोर्ट। तो यहाँ पर जो है पैटर्न क्रिएट हुआ, यहाँ पर इसे हम फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न कहते हैं क्योंकि ऊपर से हमें रिजेक्शन स्ट्रॉन्ग मिले हैं, नीचे से सपोर्ट भी हमें मिले हैं। तो यहाँ पर जब इसने सपोर्ट लिया तब भी हमने क्लियर कर दिया था कि अगर खरीदना है तो बिल्कुल जल्दी खरीद सकते हो क्योंकि ये शेयर अब नहीं रुकने वाला और बिल्कुल वही जंप हमें देखने को मिला। और इस पैटर्न को और थोड़ा क्लोज जाके अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर एक चीज़ मैंने और गई थी कि ब्रेकआउट यहाँ पर मिला है। जैसे यहाँ पर भी मैं एक ट्रेड लाइन बनाई थी कि ब्रेकआउट यहाँ पर मिल गया और कल ही मैंने कहा था कि यहाँ से स्टॉक ऊपर जाने वाला है और इस ट्रेड लाइन को ब्रेक करेगा और ब्रेक करते से ही आप देख सकते हो किस तरीके की रैली यहाँ पर देखने को मिल रही है। और यहाँ पर मैंने क्लियरली कर दिया था कि 120 का लेवल इंपॉर्टेंट होगा और 120 का लेवल ऑलरेडी ब्रेक हो चुका है। तो यहाँ से बिल्कुल गाइस शेयर में बढ़त हमें देखने को मिल रही है और स्टॉक में 132 का जो लेवल आने वाले टाइम में अचीव होगा और वन वीक के टाइम फ्रेम पर ऑलरेडी बड़े लेवल पर रिजेक्शन है, यहाँ से रिजेक्शन है तो 140 तक भी ये जाने वाला है क्योंकि यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद स्टॉक सस्टेन करके ऊपर की ओर ही जंप लगाता हुआ नजर आने वाला है। तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर 140 के लेवल से गिरा था तो वहीं पे जाने की ये कोशिश करने वाला है। सो गाइस वही अगर देखें वन मंथ में क्या देखने को मिलता है तो वन मंथ में हमें मिलता है सपोर्ट, ऊपर से मिलता है हमें रिजेक्शन। और वही अगर देखें गाइस ब्रेकआउट के बाद स्टॉक यहीं पे सस्टेन करके ऊपर की ओर गया और स्टॉक यहाँ पर अगर देखें टू हंड्रेड रुपीज़ तक ईजी तरीके से मोमेंटम बता सकता है। सो गाइस इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। सो गाइस काफ़ी कुछ बातें हो गई है डीमर्जर को लेकर, इसके लेवल्स को लेकर। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.